सो हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि ठीक होंगे। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank of Baroda student loan के बारे में। गाइज अगर आप चाहते हैं घर बैठे ऑनलाइन के माध्यम से बैंक ऑफ बड़ौदा में लोन अप्लाई करने के लिए, तो गाइज इस वीडियो में हम आप सबको वही बताने वाले हैं। गाइज यहाँ पे जो है आप इजी तरीका से लोन अप्लाई कर सकते हैं। लोन जो है आपको यहाँ पे चार लाख तक मिल जाता है। और गाइज यहाँ पे जो है आपको नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक, यानी कि गाइज इसके बीच में आप किसी भी क्लास में पढ़ते होंगे तो यहाँ पे काफ़ी इजी तरीका से जो है आप लोन ले सकते हैं। मिनिमम डॉक्यूमेंट लगता है, गारंटर के तौर पर जो है आप किसी को खड़ा कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने पेरेंट्स को, दोस्त को, यार को, किसी को जो है आप यहाँ पे बना सकते हैं। गाइज इस वीडियो में हम आप सबको ऑल टॉपिक कवर करके दिखाए हैं। जैसे गाइज यहाँ पे लोन अप्लाई कर देते हैं, लोन अप्रूव मिल जाता है। उसके बाद गाइज इस पैसा को जो है आप पर्सनल यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या नहीं, कहीं पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आप जो है लैपटॉप या मोबाइल खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं कि नहीं। इस वीडियो में हम आप सबको कंप्लीट प्रोसेस दिखा दिए हैं। तो गाइज वीडियो को जो है आपको बिल्कुल शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है। गाइज लोन अप्लाई करने का लिंक जो है आप सबको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां पे क्लिक कर कर जो है रीडायरेक्ट आप इस पेज पे आ सकते हैं या आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद गाइज आपको जो है लोन वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ पे आपको लोन दिख जाता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे काफ़ी टाइप का आपको लोन देखने को मिल जाता है, जैसे कि होम लोन है, पर्सनल लोन है, फिटनेस लोन है, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे देखेंगे तो व्हीकल लोन है। नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे जो है आपको एजुकेशन लोन देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे एजुकेशन लोन दिया गया है जो कि bank of baroda Vidya Laxmi के तहत यहाँ पे देता है, नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बीच तक के स्टूडेंट का। तो सिंपली गाइज आपको जो है इसी पे एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद गाइज आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होती है। यहाँ पे आपको एक कैलकुलेटर मिल जाता है, यानी कि गाइज आप अपना इंटरेस्ट रेट यहाँ पे जांच पड़ताल कर सकते हैं।
मान लीजिए गाइज यहाँ पे हम तीस हज़ार रुपया टाइप कर लेते हैं। तीस हज़ार रुपया का इंटरेस्ट रेट क्या होगा मैं आप सबको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं।
गाइज इंटरेस्ट रेट जो है आपको यहाँ पे 9.15% का दिया गया है, तो यहाँ पे जो है आप 6% या 7% जो है इंटरेस्ट रेट रख सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे हम 7% कर लेते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है लोन टर्म सेलेक्ट करना है कि कितने मंथ के लिए जो है आप यहाँ पे लोन लेना चाहते हैं। तो गाइज मान लीजिए यहाँ पे हम 60 मंथ तक के लिए जो है लोन ले रहे हैं, ठीक है। गाइज आप नीचे देखेंगे यहाँ पे इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट जो है ईएमआई आता है पाँच सौ चौरानवे रुपया, यानी कि गाइज पाँच सौ चौरानवे रुपया जो है हमको यहाँ पे मंथली बाई मंथली रिपेमेंट करना होता है। तो गाइज यहाँ पे काफ़ी ईजी वे में जो है आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है, काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट पे आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। गाइज आप वहीं नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है कुछ बेनिफिट फीचर्स दिखाया गया है जिसके बारे में हम समझते हैं। उसके बाद गाइज हम अप्लाई करके दिखाएंगे कैसे जो है आपको अप्लाई करना है। गाइज बेनिफिट में देख सकते हैं यहाँ पे जो है नो प्रोसेसिंग चार्ज
दिया जा रहा है, ठीक है। नो डॉक्यूमेंट चार्ज यहाँ पे लगेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे नो मार्जिन दिया गया है, नो सिक्योरिटी रिक्वायर्ड दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे जो है किसी प्रकार की आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाली है। वहीं गाइज आप एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि नर्सरी से लेकर पाँचवा क्लास तक का जो है अलग लोन स्कीम दिया गया है। और गाइज यहाँ पे छठा क्लास से लेकर आठवां क्लास तक अलग लोन दिया गया है। और गाइज यहाँ पे एट क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के लिए जो है अलग लोन दिया गया। यहाँ पे सभी कॉलेज स्कूल जो है अपने गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट से जो है अप्रूवल होना चाहिए। यानी कि गाइस जिस स्टेट में आप रहते हैं उस स्टेट का जो है अप्रूवल होना चाहिए आपके कॉलेज स्कूल का। उसके बाद गाइस आप नीचे देखेंगे यहाँ पे loan to be granted in the name of father mother, यानी कि गाइस आपके मदर या फादर के नेम पे जो है यहाँ पे लोन दिया जाएगा, ठीक है। तो गाइज ये जो है एलिजिबिलिटी दिया गया है। अब इंटरेस्ट रेट एक बार हम देखते हैं। इंटरेस्ट रेट देखेंगे यहाँ पे कंसेशन जो है अब फीमेल के लिए दिया गया जो कि 50% यहाँ पे लगभग 0.50% जो है कंसेशन दिया गया है। बाकी जो है आपको यहाँ पे आ, वही चीज़ दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे स्टडी इन इंडिया के लिए जो है आपको यहाँ पे नील दिया गया है। सर्विस चार्ज आपको जो है यहाँ पे एक रुपया नहीं देना है। तो गाइज ये जो है आप एक बार रीड कर लेंगे। उसके बाद गाइज हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में। अगर आप लोन अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपके पास क्या क्या होना चाहिए। यहाँ पे केवाईसी देखेंगे तो गाइज अप्लीकेंट यानी कि गाइज आपका और आपके गार्जियन का जो है यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करना होगा, जो कि यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट लगेंगे। यहाँ पे दिया गया है एकेडमिक रिकॉर्ड, यानी कि गाइज आपके स्कूल में रिकॉर्ड आपका नाम का होना चाहिए, प्रूफ ऑफ एडमिशन होना चाहिए आपके पास। कि गाइज एडमिशन कराते टाइम जो आपको फॉर्म मिला होगा, जो आपको रिसिप्ट मिला होगा वो आपके पास होना चाहिए। इंटरेस्ट एग्जाम रिजल्ट का जो है आपके पास आ, उसका रिसीविंग होना चाहिए। Statement of cost study schedule expense होना चाहिए। इनकम प्रूफ फॉर सैलरी को अप्लीकेंट, यानी कि गाइज आपके जो ग्रांटर बनेंगे, जो गार्जियन है, उनका जो है यहाँ पे इनकम प्रूफ रहेगा। उनका बैंक स्टेटमेंट जो है लास्ट सिक्स मंथ का यहाँ पे लग सकता है। प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट भी जो है यहाँ पे कोई देना पड़ सकता है अगर आपका सिबिल स्कोर ठीक ठाक नहीं होता है तो। अब गाइज यहाँ पे देखेंगे मोस्ट इंपोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया गया है, तो गाइज एक बार जो है बिल्कुल आपको यहाँ पे एक बार रीड कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम लोन जो है आपको चार लाख तक मिल जाएगा, ठीक है। नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारा जानकारी दिया गया है, तो बिल्कुल एक बार जो है आपको यहाँ पे रीड कर लेनी है। अब गाइज हम बात करते हैं अप्लाई कैसे करेंगे। गाइज अप्लाई करने के लिए जो है आपको ऊपर आना है, यहाँ पे जो है आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली गाइज आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद गाइज आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होती है। यहाँ पे गाइज देखेंगे अगर आप पहले से जो है यहाँ पे लॉगिन होंगे तो यहाँ पे आप अपना यूजर पासवर्ड डालकर लॉगिन हो सकते हैं, या आप नए होंगे तो यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप अभी इंस्टेंट अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिया गया है। सिंपली गाइज आपको एक बार इस पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद गाइज आपके सामने एक फॉर्म खुल के आएगी, जो कि आपको फॉर्म जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से फिलअप करना होगा। यहाँ पे उसका हिंट दिया गया है, ठीक है, तो एक बार इसको रीड कर लेंगे, नहीं तो ये आपको यहाँ पे हम स्टेप बाय स्टेप गाइड कर देते हैं। सबसे पहले जो है आपको अपना टाइटल सेलेक्ट करना है, मिस्टर मिसेज जो भी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको अपना नाम फिलअप कर लेना है। यहाँ पे मिडिल नेम है तो फिलअप करेंगे, नहीं तो लास्ट नेम आप अपना फिलअप कर लेंगे, ठीक है। मोबाइल नंबर आपको एक्टिव देना है, ईमेल आईडी जो है आपको यहाँ पे एक्टिव देना है, जिस पे मैसेज जाए तो आपको मिल जाए। पासवर्ड अपना एक सेट कर लेना है, ठीक है। सेम पासवर्ड जो है आपको नीचे अपना बना लेना है। गाइज ये पासवर्ड जो है अपना से बनाया जाता है, जैसे कि गाइज मान लीजिए आपका मोन्टू नाम है तो मोन्टू एट the rate उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ छिहत्तर जो भी है आप यहाँ पे अपना लगा सकते हैं। उसके बाद गाइज नीचे जो है आपको यहाँ पे कैप्चा दिख जाता है। कैप्चा को जो है सिंपली आपको यहाँ पे फिलअप कर देनी है। अगर कैप्चा आपको समझ में नहीं आती है तो यहाँ पे रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे, आपके सामने दोबारा से जो है यहाँ पे कैप्चा आ जाएगी। सिंपली कैप्चा को देखकर आपको यहाँ पे फिलअप कर देनी है। उसके बाद गाइज एक बॉक्स मिलता है, इस बॉक्स को जो है आपको टिकअप कर देनी है। टिकअप करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद गाइज आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से मैसेज शो होती है। यहाँ पे बोला जा रहा है अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली, मेरा अकाउंट जो है सक्सेसफुली यहाँ पे क्रिएटेड हो गई है। Thank you for registering on Vidya Laxmi portal. Guys Vidya Laxmi portal पे जो है यहाँ पे रजिस्टर हो गया है। अब गाइज यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपके मोबाइल नंबर पे, ईमेल एड्रेस पे जो है एक मैसेज भेजा जाएगा, ठीक है। वहाँ पे जो है आपको लोन अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक कर कर जो है आप अपना लोन अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद गाइज आपको लोन जो है 24 या 48 घंटा के अंदर मिल जाती है। गाइज केवाईसी के लिए जो है आपको कुछ डॉक्यूमेंट लगेंगे जो कि पहले ही हम आप सबको वीडियो में दिखा दिए हैं, तो प्लीज़ उस डॉक्यूमेंट को जो है आपको बिल्कुल कलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइज आपको जो है फॉर्म अप्लाई करना है। तो गाइज इस प्रकार से जो है आप बैंक ऑफ बड़ौदा में लोन अप्लाई कर सकते हैं। गाइज वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको सही जानकारी मिला होगा, सही वीडियो देखने के लिए मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि बैंकिंग और फाइनेंस रिलेटेड आप सबको वीडियो मिलते रहे।